sachin tendulkar के 45 ओपनिंग शतकों के रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए rohit sharma केवल 3 शतकों की दूरी पर हैं। virat kohli Banglagesh के खिलाफ टेस्ट सीरीज में sachin tendulkar का कैच लेने का रिकॉर्ड तोड़ने की कोशिश करेंगे। भारत ने पहले टेस्ट में Banglagesh को 280 रनों से हराया। pakistan क्रिकेट बोर्ड ने babar azam को व्हाइट बॉल टीम का कप्तान बनाए रखने का निर्णय लिया है, जबकि टीम के प्रदर्शन में सुधार नहीं आया है। दिल्ली में भारत ने Banglagesh को 280 रनों से हराया। rishabh pant ने टेस्ट क्रिकेट में जोरदार वापसी करते हुए शतक बनाया और कप्तान rohit sharma ने नया रिकॉर्ड स्थापित किया। भारत ने Banglagesh के खिलाफ पहले टेस्ट में 280 रनों से जीत हासिल की। यह गौतम गंभीर के कोच बनने के बाद भारत की पहली टेस्ट जीत है। Banglagesh के खिलाफ पहले टेस्ट में rishabh pant ने 39 और 109 रन बनाकर शानदार वापसी की। अश्विन ने इसे भगवान का वरदान बताया। भारत ने Banglagesh के खिलाफ टेस्ट मैच में 280 रनों से शानदार जीत दर्ज की। केन विलियमसन ने श्रीलंका के खिलाफ बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए न्यूजीलैंड के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए। दक्षिण अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज morne morkel को भारतीय टीम का तेज गेंदबाजी कोच नियुक्त किया गया है, जबकि pakistan में उनके कार्यकाल पर सवाल उठ रहे हैं। भारतीय क्रिकेट टीम ने Banglagesh के खिलाफ पहले टेस्ट में 280 रनों से जीत हासिल की, जिसमें rohit sharma ने एक बड़ा रिकॉर्ड बनाया। दिल्ली में मयंक अग्रवाल की कप्तानी में india ए ने Duleep Trophy 2024 का खिताब जीता। उन्होंने india सी को 132 रनों से हराया।